उत्पत्ति अर्ध्याय तेईस सारा के मुत्यू और अंतक्रिया का वर्नन सारा तो 127 वर्ष की अवस्ता को पहुची और जब सारा की इतनी अवस्ता हुई तब वह किर्य तर्बा में मर गई यह तो कनान देश में है और हेबरोन भी कहलाता है सो इबराहिम सारा के लिए रोने पिटने को वहां गया तब इबराहिम अपने मुर्दे के पास से उठकर हित्यों से कहने लगा मैं तुम्हारे बीच पहुन और परदेशी हूँ मुझे अपने मध्य में कब्रिस्तान के लिए ऐसी भूमी दो जो मेरी निजकी हो जाए कि मैं अपने मुर्दे को गाड़ के अपनी आख की ओट करू हित्यों ने इबराहिम से कहा हे हमारे प्रभू हमारी सुन तु तो हमारे बीच में बड़ा प्रधान है सो हमारी कब्रों में से जिसको तु चाहे उसमें अपने मुर्दे को गाड़ हमें से कोई तुझे अपनी कब्र के लेने से न रोकेगा कि तु अपने मुर्दे को उसमें गाड़ने न पाए तब इबराहिम उठ कर खड़ा हुआ और हित्यों के सन्मुख जो उस देश के निवासी थे दंडवत करके कहने लगा यदि तुमारी यह इच्छा हो कि मैं अपने मुर्दे को गाड़ के अपनी आख की ओट करू तो मेरी प्राष्णा है कि सोहर के पुत्र एप्रोन से मेरे लिए बिंती करो कि वह अपनी मकपेला वाली गूफा जो अपनी भूमी की सीमा पर है उसका पुरा दाम लेकर मुझे दे दे कि वह तुम्हारे बीच कब्रिस्तान के लिए मेरी निजभूमी हो जाए और एप्रोन तो हित्तियों के बीच वहां बैठा हुआ था सो जितने हित्ति उसके नगर के फाटक से होकर भीतर जाते थे उन सभों के सामने उसने इबराहिम को उत्तर दिया कि है मेरे प्रभू ऐसा नहीं मेरी सुन वह भूमी मैं तुझे देता हूँ और उसमें जो गूफा है वह भी मैं तुझे देता हूँ अपने जारभाईयों के सनमुख मैं उसे तुझको दिया देता हूँ सो अपने मुर्दे को कब्र में रख तब इबराहिम ने उस देश के निवासियों के सामने दंडवत की और उनके सुनते हुए एपरोन से कहा यदि तुझ ऐसा चाहे तो मेरी सुन उस भूमी का जो दाम हो वहाँ मैं देना चाहता हूँ उसे मुझसे ले ले तब मैं अपने मुर्दे को वहाँ गाड़ूंगा एपरोन ने इबराहिम को यह उत्तर दिया कि है मेरे प्रभू मेरी बात सुन उस भूमी का दाम तो चारसो शेकेल रूपा है पर मेरे और तेरे बीच में यह क्या है अपने मुर्दे को कब्र में रख इबराहिम ने एपरोन की मान कर उसको उतना रूपा तौल दिया जितना उसने हित्तियों के सुनते हुए कहा था अर्था चारसो ऐसे शेकेल जो व्यापारियों में चलते थे सो एपरोन की भूमी जो मम्रे के सन्मुक की मकपिला में थी वह गुफा समेत और उन सब रुक्षो समेत भी जो उसमें रुसके चारो और सीमा पर थे जिसने हित्ति उसके नगर के फाटक से होकर भीतर जाते थे उन सबों के सामने इबराहिम के अधिकार में पक्की रिक्षे आ गई इसके पस्चात इबराहिम ने अपनी पत्नी सारा को उस मक्पिला वाली भूमी की गुफा में जो मम्रे के अर्थात हिब्रोन के सामने कनान देश में मिट्टी दी और वह भूमी गूफा समेत जो उसमें थी हित्कियों के ओर से कब्रिस्तान के दिये इबराहीम के अधिकार में पक्की रिकी से आ गई